Hello everyone, welcome to OOkul. India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का स्वागत है। आइए अपने इस India Physical Environment geography class 11th के कोर्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और इस बुक के Chapter 5, पांचवें चैप्टर पे हम लोग हैं, natural vegetation को लेकर हम लोग बात कर रहे हैं और अभी इसके आज हम बात करने वाले हैं पार्ट थर्ड को लेकर। तो इसके जो पिछले दो पार्ट हैं उसमें हमने टाइप्स ऑफ वेजिटेशन को लेकर सारी बात कर ली है कि कितने टाइप्स ऑफ वेजिटेशन इंडिया में है, जो पांच टाइप के हैं, tropical evergreen and semi evergreen, tropical deciduous, tropical thorn forest, montane forest, littoral and swamp forest. और पिछले पार्ट में हमने थोड़ा सा I S F R का जो पार्ट है, that is India state of forest report, जो मैंने आपको बताया था काफी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा पब्लिश की जाती है हर दो साल में, उसका भी कुछ इंपॉर्टेंट डेटा हमने देखा था रिगार्डिंग your forest cover को लेकर और रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया को लेकर। तो I hope आप लोगों को वो कंसेप्ट जो है थोड़ा सा पसंद आया होगा और उस डेटा को आप लोग यूज करेंगे। और उसके साथ साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि जो हमारी एक कॉम्प्रिहेंसिव सीरीज बनी हुई है पूरी 10 वीडियो की, that is on I S F R 2019 की रिपोर्ट को लेकर, जो कि यूपीएससी के जो जितने भी हमारे एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए 2020 के हैं चाहे 2021 के लिए हैं, वो इक्वली इंपॉर्टेंट सीरीज रहने वाली है। तो प्लीज आप लोग जाके उसको भी देखिएगा, ठीक है। चलिए बाकी हम आज का पार्ट स्टार्ट करेंगे। उससे पहले आप सभी लोगों से फिर से एक बार मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग इन वीडियो सीरीज को, इन कोर्सेज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये चीजें पसंद आ रही हैं, वो लोग प्लीज ज्यादा से ज्यादा चीजों को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा चीजों को शेयर करें, कम से कम 10 लोगों तक चीजों को जरूर पहुंचाएं। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें जल्द से जल्द और बेल आइकन प्रेस कर लें सो that की वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो आप लोगों से मिस ना हो, ठीक है। और बाकी जैसे मैं आप लोगों से रोज बात करता आया हूं कि हम लोग ये नहीं चाहते हैं कि सिर्फ आप लोगों को वीडियोस देके छोड़ दिया जाए, आप लोग नोट्स भी जरूरत आप लोगों को है, आप लोगों को क्विजेस की जरूरत भी है, टेस्ट सीरीज की जरूरत भी है, आप लोग हमसे रोज मांगते भी रहते हैं। लेकिन जैसा मैंने आप लोगों को रोज समझाने की कोशिश की है कि हमारे पास थोड़ा सा मैन पावर की कमी है, थोड़ा सा रिसोर्सेज की, संसाधनों की कमी है, तो इस वजह से हम अभी आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करवाना चाहते हैं। हमारे दिल से इच्छा है लेकिन हम नहीं कर पा रहे हैं, हम मजबूर हैं। तो थोड़ा सा इस मजबूरी को आप समझिए, कोशिश कीजिए अगर आप लोगों से कुछ इसमें हो सकता है तो, ठीक है। इस मिशन में आप लोग अपना सहयोग देने की, अपना हमारा साथ देने की कोशिश कीजिए। स्कैन एंड पे का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, अगर आप ये चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा आप अगर कंट्रीब्यूशन वगैरह करते हैं तो इसका फायदा जो है वो आप लोगों को ही मिलेगा। आप लोग क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर यूपीआई आईडी भी दी गई है, OOkul at the rate Axis bank. बाकी अगर कोई इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के माध्यम से अगर पेमेंट करने के इच्छुक हैं तो उनके लिए भी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, ठीक है। तो प्लीज जितना आप लोग इस मिशन में हमारा साथ देंगे, जितना आप लोग सहयोग करेंगे, उतना ही फायदा जो है वो आप लोगों को इसका मिलेगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसी बात पे आज का पार्ट। चलते हैं अपनी बुक की तरफ।
देखिए, आज हमें बात करनी है फॉरेस्ट कंजर्वेशन को लेकर। फॉरेस्ट कंजर्वेशन यानी कि इसको अगर आप हिंदी में समझे तो दिस इज वन संरक्षण, ठीक है। कंजर्वेशन करना मतलब होता है किसी भी चीज को प्रोटेक्ट करना। देखिए, forest have an intricate inter relationship with life and environment. Forest जो है उनका एक इंट्रिकेट इंटर रिलेशनशिप है किसके बीच में, लाइफ के बीच में और एनवायरमेंट के बीच में। These provide numerous direct and indirect advantages to our economy and society. ये हमारी जो अर्थव्यवस्था है, जो हमारा समाज है, उसको काफी सारी जो चीजें हैं वो प्रोवाइड कराते हैं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पे। Hence conservation of forest is of vital importance to the survival and prosperity of humankind. यानी कि मानव जाति के सर्वाइवल के लिए, उसकी प्रॉस्पेरिटी के लिए फॉरेस्ट को कंजर्व किया जाना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। Accordingly the government of India propose to have a nation wide forest conservation policy and adopted a forest policy in 1952। 1952 में एक फॉरेस्ट पॉलिसी को अडॉप्ट किया गया था, जिसको बाद में मॉडिफाई किया गया है 1988 में, 1988 में। According to the new forest policy the government will emphasize sustainable forest management in order to conserve and expand forest reserve on the one hand and to meet the needs of the local people on the other. तो बेसिकली इस नई पॉलिसी के आधार पर क्या बोला गया है कि फॉरेस्ट का मैनेजमेंट किया जाएगा सस्टेनेबल तरीके से, उसके ऊपर जोर दिया जाएगा सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर, ठीक है। और ताकि क्या हो पाए कि जो फॉरेस्ट है उसको कंजर्व भी करना है और एक्सपेंड भी करना है, यानी उसको बढ़ाना भी है, विस्तार भी करना है, ठीक है। जैसे कि हमने पिछले पार्ट में देखा था कि हमारे पास जो फॉरेस्ट कवर है वो सिर्फ 21.67% का है, तो इसको बढ़ाना है, ठीक है। और दूसरी चीज यह है कि जो लोकल पीपल है उनकी नीड्स भी है जो है वो जरूरी, उनकी जो जरूरत है वो भी पूरी होनी चाहिए, ठीक है। फॉरेस्ट पॉलिसी का एम क्या है, देखिए, bringing 33% of the total geographical area under forest cover. ये मैंने आपको बात बताई थी पिछली बार भी कि 33% का टारगेट है कि देश का जो पूरा ज्योग्राफिकल एरिया है, जो पूरा भौगोलिक एरिया है, उसका जो भौगोलिक क्षेत्र है उसका तैंतीस प्रतिशत, थर्टी थ्री परसेंट जो है वो फॉरेस्ट कवर के अंदर होना चाहिए। और ये कौन सा फॉरेस्ट कवर है आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, this is actual forest cover की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। रिजर्व फॉरेस्ट एरिया, जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है उसकी बात नहीं कर रहे हैं। एक्चुअल फॉरेस्ट कवर यानी कि एक्चुअल में, वास्तव में उस एरिया में फॉरेस्ट होना चाहिए 33% में, यानी कि एक तिहाई में, ठीक है। आगे दिया गया है maintaining environmental stability and to restore forest where ecological balance was disturb. तो एनवायरमेंटल में स्टेबिलिटी मेंटेन करनी है, स्थिरता मेंटेन करनी है, और वहां पर फॉरेस्ट को रिस्टोर करना है जहां पर जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो डिस्टर्ब हुआ है। Conserving the natural heritage of the country, its biological diversity and genetic pool. जो हमारे देश की नेचुरल हेरिटेज है, यानी कि जो प्राकृतिक धरोहर है, उसको कंजर्व करना है, उसको संरक्षित करना है, जो उसकी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, ठीक है। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी मतलब, डाइवर्सिटी का मतलब तो आपको लोगों को पता है, विविधता। बायोलॉजिकल का मतलब है जो हमारी फ्लोरा एंड फौना की जो डाइवर्सिटीज है, ठीक है। फ्लोरा एंड फौना आपके जो प्लांट्स और जो एनिमल्स हैं उनकी, ठीक है, और उनका जो जेनेटिक पूल है उसको क्या करना है, कंजर्व करना है। Check soil erosion, extension of the desert lands and reduction of floods and droughts, ठीक है। तो बेसिकली सॉइल इरोजन को चेक करना है, क्योंकि जब बहुत ज्यादा बारिश वगैरह पड़ती है, बाढ़ वगैरह आती है तो सॉइल इरोजन होता है, उससे जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह है वो सारे बह जाते हैं। डेजर्ट लैंड का एक्सटेंशन चेक करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि बहुत सारा जो हमारा लैंड है वो डेजर्टिफाई हो रहा है, ठीक है, ये नहीं है। इसके बाद इंक्रीजिंग ये reduction of floods and droughts, जो हमारे फ्लड्स एंड ड्राउट्स बढ़ रहे हैं, यानी कि जो बाढ़ बढ़ जाती है या फिर हमारे जो सूखा पड़ने के जो इंस्टेंसेज हैं वो बढ़ रहे हैं, उनको भी चेक करना है। Increasing the forest cover through social forestry and afforestation on degraded land, social forestry के थ्रू और एफॉरेस्ट्रेशन करना है डिग्रेडेड लैंड के ऊपर। इस तरीके से क्या करना है कि जो फॉरेस्ट कवर है उसको बढ़ाना है। Increasing the productivity of forest to make timber, fuel, fodder and food available to rural population dependent on forest and encourage the substitution of wood, ठीक है। हमें बेसिकली क्या करना है कि जो फॉरेस्ट की प्रोडक्टिविटी है उसको बढ़ाना है, ताकि हम क्या कर पाए कि जो लोग, जैसे गांव के जो लोग हैं जो जंगलों के ऊपर, जो फॉरेस्ट के ऊपर निर्भर रहते हैं फॉर टिम्बर के लिए, फ्यूल के लिए, फॉडर के लिए और फूड के लिए, ठीक है, तो उनकी निर्भरता इसके ऊपर, मतलब यह है कि इन लोगों को ये चीज प्रोवाइड करानी है और थोड़ा सा लकड़ी के ऊपर उन लोगों की निर्भरता जो है वो कम करनी है और उनको सब्सटीट्यूट करवाना है लकड़ी को, स्पेशली जो मतलब कोई ऑल्टरनेटिव फ्यूल रिसोर्सेज वगैरह उन लोगों को प्रोवाइड करवाना है, उसके बारे में उन लोगों को जागरूक करना है, अवेयर करना है, ताकि वो लकड़ी के ऊपर जो उनकी निर्भरता है स्पेशली फॉर फ्यूल वो कम हो जाए। आगे है creating a massive people's movement involving women to encourage planting of trees, stop felling of trees and thus reduce pressure on the existing forest, ठीक है। तो इस तरीके के पीपल्स मूवमेंट, यानी कि आप कह सकते हैं कि जन आंदोलन जो है उनको करवाना है और उनमें महिलाओं को शामिल करना है और उसमें क्या चीजों को बढ़ावा देना है कि प्लांटिंग ऑफ ट्रीज, यानी कि ज्यादा से ज्यादा पेड़ उगाने हैं, पेड़ काटने नहीं है, ताकि क्या हो कि जो एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट है, जो भी हमारा एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट है उसके ऊपर प्रेशर जो है वो कम हो जाए, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो न्यू फॉरेस्ट पॉलिसी बनी है उसके कुछ मेन एम्स है, ठीक है। यहां पर फॉरेस्ट किस तरीके से एक ट्राइबल पर्सन के ऊपर या एक ट्राइबल लाइफ के ऊपर किस तरीके से इफेक्ट डालता है, ये आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं ट्राइबल कम्युनिटी के ऊपर, ठीक है, समझ में आ जाएगा, कुछ ज्यादा नहीं है। आगे देखिए, based on the forest conservation policy the following steps were initiated. क्या क्या स्टेप्स स्टार्ट किए गए हैं देखिए। सबसे पहला है सोशल फॉरेस्ट्री। सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब क्या है? Means the management and protection of forest and afforestation on barren lands with the purpose of helping in the environment, social and rural development, ठीक है। इसका मतलब है कि हमें मैनेजमेंट करना है और क्या करना है, फॉरेस्ट का प्रोटेक्शन करना है, ठीक है, और एफॉरेस्टेशन करना है जो बैरन लैंड है वहां पर, यानी कि जो बंजर भूमि हो चुकी है वहां पर एफॉरेस्टेशन करना है with the purpose of helping in the environment, social and rural development. और किसके लिए करना है, हमारा मकसद क्या होना चाहिए कि हम एनवायरमेंट का डेवलपमेंट कर रहे हैं, सोशल डेवलपमेंट कर रहे हैं और ग्रामीण विकास भी कर रहे हैं, रूरल डेवलपमेंट भी कर रहे हैं। The National Commission on Agriculture 1976 has classified social forestry into three categories. 1976 में जो नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर है इसने सोशल फॉरेस्ट्री को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, क्लासिफाई किया है।
पहला है अर्बन फॉरेस्ट्री, दूसरा है रूरल, रूरल फॉरेस्ट्री और तीसरा है फार्म फॉरेस्ट्री। ठीक है, आइए इनके बारे में देख लेते हैं। अर्बन फॉरेस्ट्री का मतलब क्या है? Pertains to the raising and management of trees on public and privately owned lands in and around urban centre, जैसे कि green belts, parks, road side avenues, industrial and commercial green belts etcetera. ठीक है, इन जगहों पर अगर आप प्लांट्स को उगा रहे हैं, अगर आप ट्रीज उगा रहे हैं इन दी अर्बन एरियाज, तो ये सारा का सारा आएगा अर्बन फॉरेस्ट्री के अंडर में। ठीक है, rural forestry basically lays emphasis on promotion of agro forestry and community forestry. ठीक है, जो रूरल फॉरेस्ट्री है वो बेसिकली इन दोनों के ऊपर जोर देती है, जो है आपका एग्रो फॉरेस्ट्री और दूसरा है आपका कम्युनिटी फॉरेस्ट्री। ठीक है, इनके बारे में देख लेते हैं नीचे क्या दिया गया है। Agro forestry is the raising of trees and agricultural crops on the same land inclusive of the waste patches. ठीक है, एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब क्या है कि इसमें दो वर्ड है, एक तो फॉरेस्ट है, ठीक है, दूसरा है agro. Agro means to agriculture, agro is related to agriculture. तो हमें क्या करना है कि एक ही जमीन पे, ऑन द सेम लैंड, एक ही जमीन पे हमें ट्रीज और एग्रीकल्चरल क्रॉप्स जो है वो दोनों उगानी है वेस्ट पैचेस का यूज करते हुए। It combines forestry with agriculture, thus altering the simultaneous production of food, fodder, fuel, timber and fruit. तो इसमें क्या है कि कभी आप फूड क्रॉप्स उगाएंगे, ठीक है, कभी आप फॉडर क्रॉप्स उगाएंगे, कभी आप ऐसी क्रॉप्स उगाएंगे जो फ्यूल के लिए जरूरत है, कभी टिम्बर आप उगाएंगे, कभी फ्रूट्स आप उगाएंगे। तो इससे क्या होगा कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि साइमल्टेनियस प्रोडक्शन हो रहा है और फ्रूट इसमें एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट भी हो रहे हैं और इसमें फॉरेस्ट भी है। ठीक है, इसके बाद देखिए क्या है, community forestry involves the raising of trees on public और कम्युनिटी लैंड। ठीक है, ये पब्लिक और कम्युनिटी लैंड पर है। इसमें आप ऊपर ध्यान दीजिएगा, अर्बन फॉरेस्ट्री में क्या था, पब्लिक भी था और प्राइवेटली ओन्ड लैंड भी था। ठीक है, जबकि कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में आपका है पब्लिक, इसमें क्या है, सिर्फ पब्लिक है या फिर कम्युनिटी है, इसमें प्राइवेट की बात नहीं है। ठीक है, जैसे कि village pastures and temple land. Village pasture मतलब जहां पर जो चरागाह होता है, जहां जहां पर बेसिकली आपने जानवरों को चराया जाता है, ठीक है, ग्रेजिंग की जाती है, that is village pasture. Temple land मतलब मंदिर की जो जगह है वहां पर, सड़क किनारे, रोड साइड, कैनाल बैंक, ठीक है, जो आपकी नहर होती है उसके तट पर, उसके बैंक पर, strips along the railway lines, जो रेलवे लाइन होती है उनके अलोंग जो स्ट्रिप्स है उनमें, स्कूल्स वगैरह में, इन सब जगह में क्या करना है कि पेड़ उगाने हैं। This is your community forestry. Community forestry programme aims at providing benefits to the community as a whole. इसका फायदा क्या है कि सभी लोगों को, मतलब इसका मकसद क्या है कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का, कि सभी लोगों को इसका फायदा होगा, होगा। ठीक है, कि अलग-अलग जगह पे जब पेड़ वगैरह उगाए जाएंगे ऑन अ कम्युनिटी लेवल, तो सब जगह को इसका फायदा होगा और इसका जो फायदा है वो पूरा कम्युनिटी लेवल पर या सामुदायिक लेवल पर होगा। ठीक है, Community forestry provides a means under which the people of landless classes can associate themselves in tree raising and thus Get those benefits which otherwise are restricted for land owners. तो ये इसका एक ये फायदा भी है कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का कि इसमें ऐसे लोग भी जो है वो काम कर सकते हैं, ऐसे लोग भी योगदान कर सकते हैं जिनके पास खुद की लैंड नहीं है, जो लैंडलेस है, ठीक है। क्योंकि अदरवाइज अगर आप, अ, बात करें कि प्राइवेटली ओन्ड जगहों पर आपको पेड़ उगाने हैं तो वो सिर्फ वही कर सकते हैं जो लैंड ओनर्स हैं, ठीक है। कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का ये फायदा है कि वो लैंडलेस लोग भी जो है वो अपने आप को एसोसिएट कर सकते हैं, उसके साथ जुड़ सकते हैं in the task of tree raising, ठीक है। This is about your social forestry. इसके बाद हम बात कर लेते हैं फार्म फॉरेस्ट्री। ये क्या चीज है, देखिए, farm forestry is a term applied to the process under which farmers grow trees for commercial and non commercial purposes on their farm lands. इसमें क्या है कि जो किसान है वो अपनी जो जमीन है, जो कृषि के लिए जमीन है, जो फार्म लैंड है, वहां पर कुछ ऐसे पेड़ उगाते हैं जो कॉमर्शियल पर्पस के लिए यूज होते हैं और नॉन कॉमर्शियल पर्पस के लिए भी यूज होते हैं। Forest departments of various states distribute seedlings of trees free of cost to small and medium farmers. ठीक है, जो सरकारी जो आपका वन विभाग है, ठीक है, जो वन विभाग है वो क्या करता है अलग-अलग राज्यों का, वो अपने अपने राज्य के जो स्मॉल एंड मीडियम फार्मर्स होते हैं, ठीक है, उनको क्या करता है, वो पेड़ों की सीडलिंग्स यानी कि बीज प्रोवाइड कराता है ताकि वो उनको उगा सके, और वो भी देता है फ्री ऑफ कॉस्ट यानी कि बिना किसी पैसे के। Several lands such as the margin of agricultural fields, grasslands and pastures, lands around homes and cow sheds may be used for raising trees under non-commercial farm forestry. तो नॉन कमर्शियल फार्म फॉरेस्ट्री के अंडर हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा एग्रीकल्चरल फील्ड्स है, ठीक है, जो हमारी कृषि भूमि है, उसके मार्जिन पे यानी कि उसके चारों तरफ जो हमारे ग्रासलैंड्स और पास्चर्स हैं, जहां पर बेसिकली हमारे एनिमल्स वगैरह ग्रेज करते हैं, उसमें, या फिर जो हमारे घरों के आसपास की जो जमीन है वहां पर जो काउ शेड वगैरह है, जहां पर काउस वगैरह को रखा जाता है, कैटल्स वगैरह को रखा जाता है, उसको हम यूज कर सकते हैं ट्रीज उगाने के लिए for the non commercial farm forestry. ठीक है, चलिए, तो ये हमारा बेसिकली जो फॉरेस्ट फॉरेस्ट्री को लेकर सारी की सारी बात थी, कंजर्वेशन को लेकर बात थी, वो सारी की सारी यहाँ पर कंप्लीट होती है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना इस चैप्टर का, आप एक तरीके से कहिए कि सेकंड पार्ट है ये, this is about your wild life. ठीक है, चैप्टर का नाम पढ़ के वैसे आपको बाहर से अगर आप कवर देखेंगे तो आपको ये नहीं लगेगा कि इस चैप्टर में वाइल्ड लाइफ की बात भी की जाएगी, क्योंकि चैप्टर का नाम सिर्फ दिया गया है natural vegetation. ठीक है, लेकिन वाइल्ड लाइफ यहाँ पर दिया गया है, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, जितना बुक पे दिया हुआ है उतना ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि बेसिकली ये जो वाइल्ड लाइफ का पार्ट भी आप कहें तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका इकोलॉजी एंड एनवायरमेंट में। ठीक है, तो इसमें हम सारी की सारी चीजें जो है वो बेसिकली डिटेल से पूरी की पूरी इकोलॉजी एंड एनवायरमेंट के कोर्स में अपने कवर करेंगे, जो कि बहुत जल्द मोस्ट प्रोबेबली जैसे ये Geography का कुछ कोर्स कंप्लीट होगा उसके बाद तुरंत आप लोगों के लिए इकोलॉजी एंड एनवायरमेंट का कोर्स यहाँ पर आने वाला है। तो इसीलिए मैं आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितना ज्यादा हो सकता है अपने एंड से, अपनी तरफ से आप लोग थोड़ा-थोड़ा कंट्रीब्यूशन करने की कोशिश करें ताकि जो कोर्सेज वगैरह हैं वो आप लोगों के लिए जल्द से जल्द हम लोग ला सकें और साथ के साथ उसमें नोट्स, क्विजेस, टेस्ट सीरीज वगैरह भी प्रोवाइड कराने की कोशिश कर सकें। ठीक है, तो इसके लिए थोड़ा सा आप लोगों के सहयोग की, आप लोगों के साथ की हमें जरूरत है। ठीक है, चलिए तो वाइल्ड लाइफ फिलहाल स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या लिखा गया है कि you would have visited a zoo and may have seen animals and birds in captivity. सवाल यह दिया गया है कि हो सकता है कि आप कभी किसी जू में गए हो, जू का मतलब है चिड़ियाघर, और वहां पर आपने देखा हो कि किस तरीके से एनिमल्स और बर्ड्स, जो जानवर है, जो पक्षी है, उनको कैप्टिविटी में रखा जाता है, मतलब कैप्चर करके रखा जाता है। ठीक है, जू में आपने देखा है कि जानवर जो है वो पूरी तरीके से खुले नहीं होते हैं, पिंजरे वगैरह में कैद होते हैं, तो that is the animals and birds in captivity. ठीक है, wild life of India is the great natural heritage. Bharat का जो वाइल्ड लाइफ है, जो वन्य जीव है, वो एक बहुत बड़ी नेचुरल हेरिटेज है, यानी कि आप कह सकते हैं कि प्राकृतिक धरोहर है। It is estimated that about 4 to 5% of all known plant and animal species on the earth are found in India. तो ये बहुत बड़ी बात है। ये माना जाता है कि दुनिया में जितने भी, चाहे वो पौधे हैं चाहे वो पशु हैं, ठीक है, एनिमल स्पीशीज है यानी कि फ्लोरा फौना जितना भी है ओवरऑल वर्ल्ड में पाया जाने वाला, उसका 4 से 5% जो है वो इंडिया में पाया जाता है। ठीक है, The main reason for this remarkable diversity of life forms is the great diversity of the ecosystem which this country has preserved and supported through the ages. तो इसका बड़ा रीजन क्या है, इसका बड़ा कारण क्या है इस डाइवर्सिटी का, वो ये है कि यहाँ का जो इकोसिस्टम है वो बहुत ज्यादा डाइवर्स है। ठीक है, और इस इकोसिस्टम को बेसिकली हम लोगों ने क्या किया है कि प्रिजर्व किया है और उसका सपोर्ट किया है, उसका सहयोग किया है सालों से। ठीक है, तो इसलिए यहां पर जो है वो डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। 4 से 5% ओवरऑल वर्ल्ड के स्पीशीज यहां पर पाए जाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। ठीक है, over the years their habitat has been disturbed by human activities and as a result their numbers have dwindled significantly. तो कुछ सालों में ऐसा हुआ है, जैसे जैसे साल आगे बढ़े हैं ऐसा हुआ है कि लोगों ने, ह्यूमन बींग्स ने उनके हैबिटेट को, हैबिटेट मतलब ऐसी जगह होती है जहां पर वो नेचुरली पाए जाते हैं, जहां पर वो लोग रहते हैं। ठीक है, तो जहां पर एनिमल स्पीशीज वगैरह रहते हैं उनके हैबिटेट को हम लोगों ने डिस्टर्ब किया है, तो उससे क्या है कि जो उनकी संख्या है वो काफी ज्यादा कम हो गई है। ठीक है, ड्विंडल का मतलब होता है डिक्लाइन। ठीक है, काफी ज्यादा कम हो गई है, डिक्लाइन हो गई है। There are certain species that are at the brink of extinction. कुछ स्पीशीज ऐसे हैं, कुछ प्रजातियां ऐसी हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है। ठीक है, ब्रिंक ऑफ एक्सटिंक्शन मतलब विलुप्त होने की कगार पर है, मतलब just on the verge of extinction जिसको बोल सकते हैं। ठीक है, देखिए some of the important reasons of the declining of wild life are as follows, कि जो वाइल्ड लाइफ डिक्लाइन कर रही है, जो इनकी संख्या कम हो रही है, जो इनका नंबर कम हो रहा है, उसके पीछे कुछ मुख्य कारण ये है जो नीचे दिए गए हैं। देखिए, पहला है industrial and technological advancement brought about by a rapid increase in the exploitation of forest resources. हमने जो हमारे वन्य संसाधन है, जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज है, उनका हमने क्या किया है, एक्सप्लॉइटेशन किया है, दुरुपयोग किया है। और उससे, और क्यों किया है हमने, जो हमारा इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ है उसकी जरूरतों को पूरा करने के लिए, ठीक है। तो उससे भी हमारी जो वाइल्ड लाइफ है वो उसको नुकसान पहुंचा है, उसकी संख्या कम हुई है। More and more land were cleared for agriculture, human settlement, road, mining, reservoirs etcetera. ज्यादा से ज्यादा लैंड को हमने क्या किया है, क्लियर किया है। किसके लिए? एग्रीकल्चर के लिए, कृषि के लिए, ठीक है, ह्यूमन सेटलमेंट्स के लिए, लोगों के लिए घर बनाने के लिए, इंडस्ट्रीज वगैरह बनाने के लिए, रोड्स बनाने के लिए, माइनिंग, रिजर्वायर, इन सब चीजों के लिए। तो इससे भी क्या हुआ है कि हैबिटेट को जो है वाइल्ड लाइफ के नुकसान पहुंचा है और उनकी संख्या में असर पड़ा है, वो कम हुई है। Pressure on forest mounted due to lopping for fodder and fuel wood and removal of small timber by the local people. तो फॉरेस्ट के ऊपर भी क्या हुआ है, प्रेशर पड़ा है। किस वजह से पड़ा है कि हमने क्या किया है कि फॉडर के लिए और फ्यूल वुड के लिए काटा है। लॉपिंग मतलब होता है कट ऑफ, हमने फॉरेस्ट को काटा है फॉर these purposes, और हमने जो स्मॉल टिम्बर है वो लोकल पीपल द्वारा वहां से ले जाया गया है, उसको रिमूवल किया गया है। तो इससे भी बेसिकली उन लोगों के हैबिटेट पे फर्क पड़ा है। इसके बाद क्या है कि हमने डोमेस्टिक एनिमल्स द्वारा ग्रेजिंग करवाई है वहां पर, उससे भी उनके जो वाइल्ड लाइफ है उनके हैबिटेट पे काफी ज्यादा फर्क पड़ा है। और पहले आप देखा करते थे कि हंटिंग हुआ करती थी बहुत ज्यादा, ठीक है, hunting was taken up as an sport by the elite. आपने देखा होगा कि जो बड़े बड़े घराने के लोग हुआ करते थे, राजा महाराजा लोग टाइप के लोग होते थे, वो लोग हंटिंग करा करते थे, शिकार पे जाया करते थे। उसको वो एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि शौक था उन लोगों का, या इसको एक बहुत बड़ी शान की बात माना जाता था, ठीक है, मैटर ऑफ प्राइड जिसको आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से भी क्या है कि वाइल्ड एनिमल्स को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। Now commercial poaching is rampant. आज की डेट में क्या है कि जो कॉमर्शियल पोचिंग है वो बहुत ज्यादा रैम्पेंट हो चुकी है, बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, ठीक है। और जो फॉरेस्ट फायर्स के इंसिडेंट हुए हैं, हमें पता है कि जो हमारे जंगलों में आग लग जाती है उससे भी हमें काफी ज्यादा परेशानी जो है वो झेलने को मिलती है और वाइल्ड लाइफ को उससे भी बहुत ज्यादा नुकसान होता है, ठीक है। It is being felt that conservation of wildlife is, a, is of great significance to the national as well as world heritage along with the promotion of ecotourism. तो वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, और इसको किया जाना चाहिए, नेशनल लेवल पर भी किया जाना चाहिए, वर्ल्ड लेवल पर भी किया जाना चाहिए, along with the promotion of eco tourism. Eco tourism का मतलब है कि इकोलॉजी को फायदा पहुंचाने वाला टूरिज्म, ठीक है, जहां पर लोग ऐसा है कि टूरिज्म करते हैं, मतलब पर्यटन के लिए जाते हैं, लेकिन वहां के जो नेचुरल स्पीशीज वगैरह है उनको कंजर्व करते हैं, उनको प्रिजर्व करते हैं, उनको कोई नुकसान वगैरह नहीं पहुंचाते। That is a kind of tourism which is classified as eco tourism, ठीक है। तो यहां पर सवाल पूछा गया है कि what steps have been initiated by the government in this direction. तो ये सवाल आपसे हम भी पूछ लेते हैं कि आप इसके बारे में हमें नीचे बताइएगा एटलीस्ट दो स्टेप्स, ठीक है, जो आपको लगता है, जो आपने पढ़े हो कि दो स्टेप्स ऐसे जो गवर्नमेंट ने किए हैं for the wild life conservation की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, वन्य जीव संरक्षण, हिंदी में इसको बोला जाएगा वन्य जीव संरक्षण, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
Wild life conservation in India, India में क्या कहानी है इसके बारे में देखते हैं। The protection of wild life has a long tradition in India. India में ये बहुत काफी समय से चली आ रही है, लॉन्ग ट्रेडिशन है। Many stories of Panchatantra and Jungle Book etcetera have stood the test of time relating to the lover for wild life. These have a profound impact on young minds. ठीक है, पंचतंत्र के बारे में तो I don't know आप लोगों को पता है या नहीं पता है, पर जंगल बुक के बारे में सभी लोगों को I think पता होगा। ठीक है, ये आपकी रुडयार्ड किपलिंग की एक सीरीज थी जिसमें मोगली नाम का एक कैरेक्टर हुआ करता था। ठीक है, बहुत फेमस कैरेक्टर था। इसके ऊपर I think कोई कार्टून वगैरह भी टीवी में आता था। ठीक है, जब हम बचपन में छोटे थे तो हमने सुना था, ज्यादा देखा तो नहीं कभी, लेकिन सुना था कि इस तरीके का कोई कार्टून वगैरह आता है। ठीक है, काफी फेमस था। लेकिन जंगल बुक के बारे में आप लोगों ने सबने पढ़ा होगा, जाना होगा। ठीक है, और खासकर मोगली के बारे में आप सब लोग जानते होंगे। तो उसी की बात यहाँ पर कही की गई है कि किस तरीके से वहां पर वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन को लेकर जो बातें हैं वो कही गई थी और उनका जो हमारे यंग माइंड्स हैं, जो हमारे बच्चे वगैरह हुआ करते थे, उनके ऊपर काफी ज्यादा असर पड़ा है उनके दिमाग पर, उन लोगों को चीजें समझ में आई है। क्योंकि आपको किसी को भी जो चीजें हैं वो बचपन से सिखानी पड़ेंगी। जैसे ऊपर एक हमने एक पॉइंट समझा जो हम बात कर रहे हैं कि वाइल्ड लाइफ डिक्लाइन क्यों कर रही है, उसमें हमने देखा कि हंटिंग जो है वो एक तरीके से एलाइट लोगों का एक शौक था। ठीक है, अब आप अगर उनको समझाएंगे, अब आप क्या कह सकते हैं कि क्या उन लोगों को ये पता नहीं है कि जो वो वाइल्ड लाइफ हंटिंग करते हैं क्या वो गलत है, क्या उससे वाइल्ड लाइफ को नुकसान पहुंचता है, क्या ये उन लोगों को नहीं पता है? पता सबको है, लेकिन अब आप उनकी सोच बदल नहीं सकते या आप उनको चीजें समझा नहीं सकते। इससे बेटर यह है कि जो हमारी यंगर जनरेशन है, जब से हमारे बच्चे होश संभाल रहे हैं, हम तब से उनको चीजें समझाएं कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इसके बीच में एक डिस्टिंक्ट लाइन होना बहुत जरूरी है। ठीक है, बच्चों को शौक शौक पे आप कुछ भी करने के लिए, मतलब ऐसा नहीं है, क्योंकि ऐसा जनरली बहुत ज्यादा देखा जाता है कि घरों में क्या होता है कि बच्चा अगर रो रहा है, ठीक है, अगर वो किसी ऐसी चीज की जिद कर रहा है जो उसको नहीं दी जानी चाहिए और उसके लिए वो रो रहा है, तो परिवार में ये होता है कि यार बच्चा छोटा है, इसको चलो चीजें दे देते हैं, कम से कम ये चुप हो जाएगा। ठीक है, तो वहां से बच्चे की आदत खराब होती है और धीमे धीमे वो जो आदत खराब होती है वही सबसे बड़ी समस्या है। ठीक है, वो आदत कब आपकी जरूरत बन जाती है वो आप लोगों को पता भी नहीं चलता। ठीक है, तो सभी के लिए ये बातें हैं, तो थोड़ा सा फिलोसफिकल वाली बात है, मैं यहाँ पर मतलब मैं इस तरफ को थोड़ा सा चला गया, कोई बात नहीं, I am sorry for that अगर आप लोगों को डाइवर्ट हुआ हो तो। लेकिन मैं ये कहूंगा कि थोड़ा सा चीजों को, इन चीजों का भी ध्यान रखें। अगर आप लोगों के घर में भी कोई छोटे बच्चे हैं तो स्पेसिफिकली उन लोगों का ध्यान रखें, क्योंकि अब आप, ये तो मैं आप लोगों से नहीं कहूंगा कि बड़े बुजुर्गों को समझाएं, वो तो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, और बड़े बुजुर्ग अपने आप में काफी समझदार हैं, उनको समझाने की कोई जरूरत नहीं है। तो जो छोटे बच्चे हैं स्पेसिफिकली उन लोगों का थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें। अगर आप खुद छोटे हैं तो आप अपना भी ध्यान रखें, अदरवाइज अगर आपसे कोई छोटे बच्चे घर में है तो उनका थोड़ा सा ध्यान रखें और उनको अभी से चीजों के बारे में बताना जरूरी है कि क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है, उनके खुद के लिए, परिवार के लिए, समाज के लिए और देश के लिए या पूरे के पूरे एनवायरमेंट के लिए। ठीक है, चलिए अगर आगे जाके ऐसी चीजें उनको समझाई जाती हैं अभी से, तो आगे जाके वो इस तरह की कोई हरकत नहीं करेंगे और उससे किसी को भी नुकसान जो है वो किसी भी लेवल पर नहीं होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इन 1972 में एक कॉम्प्रिहेंसिव वाइल्ड लाइफ एक्ट लाया गया था which provides the main legal framework for conservation and protection of wild life in India. ठीक है, इसके दो मेन ऑब्जेक्टिव जो थे वो देख लीजिए। पहला है to provide protection to the endangered species listed in the schedule of the act and to provide legal support to the conservation areas of the country classified as national parks, sanctuaries and closed areas. तो ये इसके दो एम है। पहला तो क्या है कि जो एंडेंजर्ड स्पीशीज है जो इसके शेड्यूल ऑफ द एक्ट में लिखी गई है उनको क्या करना है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराना है। ठीक है, और दूसरा क्या है कि जो लीगल सपोर्ट प्रोवाइड कराना है to the conservation areas of the country. और वो कंजर्वेशन एरियाज कौन कौन से हैं, national park, sanctuaries and closed areas. ठीक है, एक्ट को फिर जो है अमेंड किया गया है, संशोधन किया गया है उन्नीस सौ इक्यानबे नाइनटीन नाइनटी वन में, मेकिंग पनिशमेंट्स मोर स्ट्रिंजेंट, जो पनिशमेंट्स है उनको स्ट्रिक्ट बनाया गया है, and has also made provisions for the protection of specified plant species and conservation of endangered species of wild animals. ठीक है, तो यहां पर बात की जा रही है कि there are 103 national parks and 535 wild life sanctuaries in the country. ये आई थिंक 103 ना होके शायद अब 104 हो चुका है। ठीक है, किसी को अगर इसके बारे में एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है तो प्लीज थोड़ा सा मुझे बताइएगा। मैंने अभी चेक नहीं किया recently, but I got to hear from something, मैंने शायद कहीं न्यूज वगैरह पढ़ा था कि 104 नेशनल पार्क शायद हो गए हैं। ठीक है, फिलहाल जितने भी हो गए हैं कोई बात नहीं, इसको हम अपने इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट के कोर्स में पूरे डिटेल में समझेंगे, कौन सा नेशनल पार्क कहां पर है, कौन सी स्पीशीज वहां पर पाई जाती है, ठीक है, उन स्पीशीज का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वो सब हम वहां पर समझेंगे। आईयूसीएन क्या है वो भी हम वहां पर समझेंगे। International Union for Conservation of Nature and Natural Resources होता है जो status of plant and animal species को बताता है कि उनका स्टेटस क्या है। ठीक है, अभी मैं बताता हूं आपको स्टेटस के बारे में थोड़ा सा आगे। ठीक है, फिलहाल आप यहां पर देखिए, wild life conservation has very large ambit with unbounded potential for the wellbeing of humankind. ठीक है, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन जो है इसका एम्बिट बहुत बड़ा है। एम्बिट का मतलब है स्कोप। ठीक है, इसका स्कोप बहुत बड़ा है और इसका अनबाउंडेड पोटेंशियल है for the wellbeing of humankind. अगर हम मानव जाति के भलाई की बात करें तो इसका जो पोटेंशियल है वो बहुत ज्यादा है। However, this can be achieved only when every individual understands its significance and contributes its bit. लेकिन इसको हम लोग तभी अचीव कर सकते हैं, तभी हम इसको पा सकते हैं जब हर व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी को समझे, ठीक है, और इसकी तरफ को अपना योगदान दे। मैं वही वाली बात कर रहा था जो आपको मैंने बताया अभी कि बच्चों को चीजें समझाई जानी जरूरी है ताकि आने आने आगे आने वाले समय में वो अपना योगदान दे सके अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। For the purpose of effective conservation of flora and fauna, Special steps have been initiated by the government of India in collaboration with UNESCO's Men and Biosphere Programme. UNESCO is United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, UN की एक बॉडी है, इसका एक मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है, ठीक है। उसके साथ इंडिया ने मिलके, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके मिलके इफेक्टिव कंजर्वेशन के लिए कुछ स्टेप्स लिए गए हैं, ठीक है। कुछ स्पेशल स्कीम्स भी हैं, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर है 1973 की, प्रोजेक्ट एलिफेंट है 1992 का। इनको लॉन्च किया गया है to conserve these species and their habitats in the sustainable manner, ठीक है। प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में यहाँ पर दिया गया है, देखिए हैज बीन इंप्लीमेंटेड सिंस 1973। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है स्कीम का, is to ensure maintenance of viable population of tigers in India for scientific, aesthetic, cultural and ecological values and to preserve areas of biological importance as natural heritage for the benefit, education and enjoyment of the people. तो बेसिकली कुल मिला के बात यह है कि एनी जो टाइगर की स्पीशीज है, ठीक है, उसकी संख्या को खत्म होने से, संख्या को कम होने से, संख्या को खत्म होने से बचाना है, ठीक है। और क्यों बचाना है? ताकि जो साइंटिफिक पर्पस के लिए, एस्थेटिक पर्पस के लिए, कल्चरल पर्पस के लिए, ताकि ये सारी की सारी जो जरूरतें हैं ये प्रिजर्व रह सके, ठीक है। और इनके जो एरियाज ऑफ बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है, जैसे कि नेचुरल हेरिटेज है, उनको हमें क्या करना है, प्रिजर्व करना है for the benefit, education and enjoyment of the people, ठीक है। इनिशियली ये जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसको लॉन्च किया गया था 9 टाइगर रिजर्व्स में, जो एरिया कवर कर रहे थे इतना sixteen thousand three, sixteen thousand three hundred thirty nine square kilometre का, जो कि अब बढ़ चुका है 44 टाइगर रिजर्व्स में, और इसका एरिया जो है वो बढ़ के इतना हो चुका है 36,988.28 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, of core tiger habitats distributed in 17 states. तो पूरे के पूरे ये टाइगर जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन इसको हम वहीं पर पढ़ेंगे इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट के कोर्स में, ठीक है, क्योंकि यहां पर हम चीजों को डिस्कस इससे ज्यादा नहीं कर सकते जितना यहां पर दिया गया है, अदरवाइज वो इस कोर्स के, इस बुक के, इस, इस सब्जेक्ट के स्कोप के बाहर हो जाएगा, ठीक है। The tiger population in the country has registered an increase from 1411 in 2006 to 1706 in 2010, ठीक है, ये थोड़ा सा पुराना डेटा है। Project Elephant was launched in 1992 to assist states having free ranging population of wild elephant. जो जंगली हाथी है उनकी पॉपुलेशन जो है उसको फ्री रेंजिंग पॉपुलेशन उनकी होनी चाहिए, इसको असिस्ट करने के लिए स्टेट्स को एक ये प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है वो उन्नीस सौ बयानबे नाइनटीन नाइनटी टू में लॉन्च किया गया था। It was aimed at ensuring long term survival of identified viable population of elephants in their natural habitat. जो उनका नेचुरल हैबिटेट है वहां पर इनकी जो पॉपुलेशन है, वायबल पॉपुलेशन के सर्वाइवल के लिए बात यहां पर की गई थी कि उसको इंश्योर करना है। प्रोजेक्ट टाइगर को इंप्लीमेंट किया गया है 17 स्टेट्स में, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस कुछ और प्रोजेक्ट्स भी हैं, जैसे कि क्रोकोडाइल ब्रीडिंग प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट हंगुल है, conservation of Himalayan musk deer है, ये भी लॉन्च किए गए हैं by the government of India, ठीक है।
चलिए इसके बाद हम इसमें एक पार्ट है जो बायोस्फीयर रिजर्व को लेकर है, ठीक है। ये एक तरीके का प्रोटेक्टेड एरिया होता है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे डिटेल में, यहाँ पर दिया गया है। बाकी जो चीजें हैं about the national park, wild life sanctuary and all, जितने भी हमारे प्रोजेक्ट टाइगर वगैरह है, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ये सारे की चीजें हम बात फिर वहीं करेंगे in the course of ecology and environment, ठीक है। A biosphere reserve is a unique and representative ecosystem of terrestrial and coastal areas which are internationally recognized within the framework of UNESCO's MAB program, that is Man and Biosphere Program, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व का एम होता है at achieving the three objectives as depicted in figure 5.8। ये है देखिए इसके तीन ऑब्जेक्टिव्स। पहला है कंजर्वेशन, किसका कंजर्वेशन करना है? बायोडाइवर्सिटी का ऑफ इकोसिस्टम, बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम का कंजर्वेशन करना है। डेवलपमेंट करना है association of environment with development, यानी कि एनवायरमेंट को एसोसिएट करना है विकास के साथ, डेवलपमेंट के साथ। और तीसरा है लॉजिस्टिक्स, यानी कि international network for research and monitoring यहां पर स्टैब्लिश करना है। तो ये तीन के तीन एक तरीके से ऑब्जेक्टिव है फॉर the biosphere reserve, ठीक है। ये आपको ध्यान रखने पड़ेंगे, ये आपसे पूछे जा सकते हैं कि इनमें से कौन से हैं कौन से नहीं है। स्कूल के बच्चे भी इसको ध्यान रखें और जो हमारे यूपीएससी के एस्पिरेंट हैं या जो किसी भी और कॉम्पिटेटिव लेवल के हमारे एस्पिरेंट है वो भी इस चीज को, इस डेटा को जरूर ध्यान रखें, ठीक है। आज की डेट में हमारे पास 18 बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया में, उसमें से जो 10 बायोस्फीयर रिजर्व हैं वो हमारे जो यूनेस्को का एक प्रोग्राम है, that is the world network of biosphere reserve, उसमें रिकॉग्नाइज्ड है, ठीक है। तो टोटल 18 है, जिसमें से 10 जो है वो जो यूनेस्को की एक लिस्ट है और world network of biosphere reserves वहां पर रिकॉग्नाइज्ड है, ठीक है। कौन कौन से हैं थोड़ा सा यहां पर देख लेते हैं। देखिए ये 10 जो 18 के 18 इनका डेटा यहां पर दिया गया है। नीलगिरी है आपका तमिलनाडु में, ठीक है। नीलगिरी आपका कहां पर है आपको पता है, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटक में। नंदा देवी आपका उत्तराखंड में है। आपका नौकरेक जो है that is in Meghalaya, ठीक है। मानस आपका आसाम में है। सुंदरबंस आपका वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। आप केवल इतना भी अगर ध्यान रखेंगे तो काफी है, स्टेट आपको याद होनी चाहिए। गल्फ ऑफ मन्नार जो है वो आपका तमिलनाडु में है। ग्रेट निकोबार आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में है। सिमलीपाल इज इन उड़ीसा, ठीक है। Dibru Saikhowa is in Assam. Dehing Dibang is in Arunachal Pradesh. Pachmarhi is in Madhya Pradesh. Kanchenjunga is in Sikkim. Agasthyamala is in Tamil Nadu and Kerala, ठीक है। Achanakmar Amarkantak is in Madhya Pradesh and Chhattisgarh. Kutch जो है आपका that is in Gujarat. Cold desert है आपका हिमाचल प्रदेश में। Seshachalam is in Andhra Pradesh and Panna is in Madhya Pradesh. तो आपको केवल स्टेट्स भी अगर आप याद रखते हैं तो वो भी काफी है, ठीक है। इससे ज्यादा डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह और ये सारी चीजें अगर आप याद नहीं रख पाते हैं तो कोई बात नहीं है, स्टेट्स को आप लोग ध्यान रखिएगा। इसमें से जो ये बोल्ड किए हुए हैं ये आपके जो यूनेस्को का वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व है वहां पर है, ठीक है। सबसे पहला जो है that is Nilgiri, ये भी आपको याद रखना है। यहां पर डेट दी गई है कब की है, 1986 की। तो सबसे पहला नीलगिरी है। और एक चीज मैं थोड़ा सा आप लोगों को और बता दूं, अगर आप एरिया वाइज बात करें, ठीक है, एरिया वाइज अगर आप बात करें सबसे छोटे से बड़े की तरफ को, बड़े से छोटे की तरफ को अगर आप लगाएंगे तो सबसे पहले नंबर पर आपका कच्छ है। उसके बाद नंबर 2 पे आप देख लीजिए this is your gulf of Mannar.
नंबर तीन पे आपका जो है वो सुंदरबन है। नंबर चार पे आपका है दैट इज कोल्ड डेजर्ट, ठीक है, this is number four, area wise मैं बता रहा हूं, ठीक है। नंबर पांच आपका है Nanda Devi, number sorry number five is Nanda Devi, number six is Nilgiri, number seven आपका है देबांग दिहांग देबांग, नंबर एट आपका इसमें ये है, नंबर नाइन आपका इसमें शेषाचलम है, और नंबर टेन आपका जो है दैट इज योर सिमलीपाल, ठीक है, ये दस है। सबसे छोटे की अगर आप बात करें तो सबसे छोटा इसमें जो है दैट इज योर नॉकरेक, ठीक है, दिस इज स्मॉलेस्ट, और सेकंड स्मॉलेस्ट जो है that is your this one, that is Dibru Saikhowa, ठीक है, Dibru Saikhowa is your second smallest, sorry Dibru Saikhowa is the smallest, Dibru Saikhowa सबसे छोटा है, सेकंड स्मॉलेस्ट आपका नॉकरेक है, ठीक है। ये आप ऐसे डेटा यहां से नोट डाउन कर सकते हैं। बाकी इनके बारे में जो इंपॉर्टेंट चीजें होंगी वो हम अपने इकोलॉजी एनवायरनमेंट के कोर्स में पढ़ेंगे। फिलहाल आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा कौन सा है, ठीक है, सबसे बड़ा इसमें से एरिया वाइज है कच्छ, सबसे पहले का जो है दैट इज नीलगिरी। ये ऑर्डर आप लोगों को पता होना चाहिए। World network of biosphere reserve की लिस्ट में कौन कौन से हैं वो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। या आप ये दस में से मतलब अट्ठारह में से अगर ये आठ एक्सक्लूड कर देंगे तो बाकी दस फिर वो world network of biosphere reserve में है। सबसे छोटा डिब्रू साइखोवा है, उससे बड़ा जो है वो नॉकरेक है, ठीक है। और बाकी आपको मैंने एरिया वाइज सबसे बड़े से छोटे की तरफ में दस ये बता दिए, ठीक है। बाकी अब इसमें हमें अराउंड चार के बारे में जो है वो इस बुक में दिया गया है, that is your Nilgiri biosphere reserve, Nanda Devi biosphere reserve, Sundarbans और गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। तो इन चारों के बारे में जो बुक में दिया गया है वो हम थोड़ा सा देखेंगे विद द एनिमल स्पीशीज। फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे के सारे आपको यहाँ पर दिखाए गए हैं कौन सा कहाँ पर है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने अलग से कोई मैप की यूज नहीं किया है क्योंकि ये सारे के सारे यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। बाकी अगर कोई मेंशन इसमें नहीं किया गया है तो वो भी आप जगह वहां पर टेबल में दी गई है कि कौन सा कहाँ पर है, किस डिस्ट्रिक्ट के, किस स्टेट स्टेट के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, वो आप वहां से देख के मार्क कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल हम चलते हैं, हम देखते हैं जो हमारा नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है उसके बारे में और वहां पर जो स्पीशीज दी गई है थोड़ा सा उनके बारे में भी हम लोग जानते हैं। आइए देखिए, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में दिया गया है कि it is the first of the 14 biosphere reserves in India. ये 14 नहीं होगा, इसको 18 कर लीजिएगा, ठीक है, ये 18 कर लीजिएगा। Was established in the September 1986. It embraces the sanctuary complex of Wayanad, Nagarhole, Bandipur, Mudumalai, the entire forested hill slopes of Nilambur, the upper Nilgiri Plateau, Silent Valley and the Siruvani Hills. ठीक है, टोटल इसके बताई गई है कि कौन कौन सी जगह को ये इंक्लूड करता है। वैसे आपको पता होना चाहिए कि तमिलनाडु, केरला और कर्नाटक की जो स्टेट्स हैं उनको, उनमें ये रीजंस है, ठीक है। टोटल एरिया इसका दिया गया है 5520 स्क्वायर किलोमीटर का है। Nilgiri biosphere reserve possesses different habitat types, unspoiled areas of natural vegetation types with several dry scrubs, dry and moist deciduous, semi-evergreen and wet evergreen forest, evergreen sholas, grasslands and swamps. ठीक है, यहां पर यह बताया गया है कि इसमें कौन-कौन सी फॉरेस्ट पाए जाते हैं, कौन-कौन से टाइप ऑफ वेजिटेशन पाए जाते हैं, ठीक है। It includes the largest known population of two endangered animal species जो है Nilgiri tahr and lion tailed macaque, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको दिखाता हूं। देखिए ये है नीलगिरी ताहर, ठीक है, ये नीलगिरी ताहर है।
और जो दूसरा है that is your lion tailed macaque, ठीक है। ये दोनों स्पीशीज आप यहाँ पर देख सकते हैं और ये दोनों के दोनों जो है एंडेंजर्ड स्पीशीज है, ठीक है। ये एंडेंजर्ड वगैरह ये कौन डिसाइड करता है, ये जैसे कि मैं आपको बता रहा था, इनको डिसाइड करती है जो body that is your IUCN, ठीक है, international union for conservation of nature and natural resources. इस बुक की एक मतलब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एक बुक निकालती है that is your red data book या रेड लिस्ट, ठीक है। उसमें ये जो स्टेटस दिया जाता है कि कौन सा स्पीशीज का क्या स्टेटस है वो दिया हुआ है, ठीक है। तो नीलगिरी ताहर और लायन टेल्ड मैकेल के बारे में अगर आप वहां पर ढूंढेंगे तो they are your endangered species, ठीक। इसके बाद the largest South Indian population of elephant, tiger, gaur, sambar and chital as well as good number of endemic and endangered plants are also found in this reserve. The habitat of number of tribal groups remarkable for their traditional modes of harmonious use for the environment are also found here, ठीक है। तो बेसिकली हमें किसी भी, अगर हम बायोस्फीयर रिजर्व की बात करते हैं तो हमें यही सारा डेटा उसमें देखना है। पहली बात तो यह है कि वो एरिया कहाँ पर है, ठीक है, जैसे इसमें यहाँ पर दिया गया है कि ये इन सारे के सारे एरियाज में इंक्लूडेड है, ठीक। उसके बाद उसका एरिया कितना है, वहां पर किस तरीके की वेजिटेशन वगैरह पाई जाती है और कौन-कौन से स्पीशीज वहां पर पाए जाते हैं वो, ठीक है। अगर हम इतना जो है डेटा हर बायोस्फीयर रिजर्व के लिए, हर नेशनल पार्क के लिए अगर पढ़ लें, याद रख लें, तो फिर हमारा कभी भी किसी भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता, ठीक है। और इसके बाहर का स्कोप इसमें से क्वेश्चन आने का है भी नहीं। लेकिन बात वही है कि पूरा का पूरा आप पढ़ नहीं सकते। जैसे कि बात की गई है 535 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है हमारे पास, ठीक है, हमारे पास 103 या 104 नेशनल पार्क्स हैं, तो हम सबका डाटा तो इतना ज्यादा नहीं पढ़ सकते। तो इसके लिए करा क्या जाता है जनरली कि न्यूज, ठीक है, मैं, मैं बात कर रहा हूं स्पेसिफिकली यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए कि न्यूज का हम लोग थोड़ा सा नजर रखते हैं कि न्यूज में जिस स्पीशीज की बात की गई है या किसी अगर ऐसे एरिया की बात की गई है प्रोटेक्टेड एरिया की, तो वहां से हम रेफरेंस लेके फिर उसके बारे में जो है रिसर्च करते हैं और नोट्स वगैरह उसी के बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि पॉसिबल नहीं है। आपको केवल ये पता होना चाहिए कि जो नेशनल पार्क्स वगैरह हैं और बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं ये कहाँ कहाँ पर है। अगर आपसे कभी नाम पूछा जाए तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पर है। इससे ज्यादा फिर आप लोगों को डिटेल में इंफॉर्मेशन एज सच नहीं जान सकते आप, ठीक है। हम कोशिश करेंगे अपने जो, अ, इकोलॉजी एनवायरनमेंट का कोर्स होगा कि वहां पर जितने भी इंपॉर्टेंट होंगे एटलीस्ट हम उनको कवर कर लें डिटेल में थोड़ा सा। बाकी तो फिर वही है कि न्यूज़ का ही सहारा हमको लेना पड़ेगा कि जो भी न्यूज़ में डेटा आता है पिछले एक डेढ़ साल में, जो भी कोई स्पीशीज़ है या कोई भी ऐसा प्रोटेक्टेड एरिया है जो न्यूज़ में रहा है, जो चर्चा में रहा है, तो उसको लेकर ही हमें बात करनी पड़ेगी, ठीक है। फिलहाल मैंने ये फिगर्स यहाँ पर इसलिए इंक्लूड किए हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा देख के आप विजुअलाइज कर सकें। तो this is your Nilgiri tahr, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अगर आप लोगों को बाद में कंफ्यूजन होगा तो this one is Nilgiri tahr और ये जो है this is your lion tailed macaque, ठीक है। लायन टेल्ड मैके का मतलब है ये बंदर है, ठीक है, ये एक प्रकार का मंकी की स्पीशीज है। लायन से इसको लायन से आप कंपेयर मत कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आगे जो स्पीशीज और दी गई है that is your gaur, sambar, chital, ये भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। फिलहाल आप यहाँ पर पढ़ लीजिए क्या दिया गया है। The topography of the NBR, that is Nanda Nilgiri Biosphere Reserve, is extremely varied.
ये डेढ़ सौ मीटर की ऊंचाई से, ढाई सौ मीटर की ऊंचाई से लेकर छब्बीस सौ पचास मीटर की ऊंचाई तक है, यानी कि इसकी टोपोग्राफी काफी ज्यादा वेरिड है। About 80% of the flowering plants reported from the Western Ghats occur in the Nilgiri Biosphere Reserve. जो 80% प्लांट है वेस्टर्न घाट्स के, जो पश्चिमी घाट के 80% फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में ही पाए जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज्यादा ये डाइवर्सिटी है यहाँ पर और कितना ज्यादा ये बायोलॉजिकली रिच एरिया है। ठीक है, चलिए इसके बाद ये जो स्पीशीज के नाम यहाँ पर दिए गए मैं थोड़ा सा आप लोगों को ये भी बता देता हूँ। दिस इज योर गौर, ठीक है, ये गौर स्पीसीज है, इंडियन बाइसन भी इसको बोला जाता है। इसका जो स्टेटस है दिस इज योर वल्नरेबल, ठीक है, आईयूसीएन के अकॉर्डिंग ये वल्नरेबल कैटेगरी में है। इसके बाद अगला जो दिया गया है दिस इज योर सांबर, ठीक है, ये सांबर है, सांभर नहीं है, ठीक है, सांबर है, सांभर तो खाने वाला होता है, दिस इज सांबर, ये भी वल्नरेबल कैटेगरी में ही है, ठीक है, एक प्रकार से ये डियर की एक स्पीशीज है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं ये, ये है चीतल, ठीक है, दिस इज चीतल, ये भी डियर की स्पीशीज है। And this is least concern, ठीक है, ये लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में है। तो this are your three species जो वहां पर और पाए जाते हैं नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में, that is your gaur, Indian bison, sambar and chital, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला देख लेते हैं हम Nanda Devi biosphere reserve. Nanda Devi biosphere reserve कहाँ सिचुएटेड है? ये उत्तराखंड में सिचुएटेड है और कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स को इंक्लूड करता है? चमोली, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ एंड बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है। मेजर टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट यहाँ का जो है this is your temperate forest. Important, few important species are silver weed and orchids like latifolia and rhododendron, ठीक है। रोडोडेंड्रॉन वगैरह मैंने आपको पिछले पार्ट में दिखाया है, वहां से आप चाहें तो देख सकते हैं। Biosphere reserve has a rich fauna, for example the snow leopard, black bear, brown bear, musk deer, snowcock, golden eagle and black eagle, ये सारे के सारे स्पीशीज यहां पर पाए जाते हैं। Major threat to the ecosystem are the collection of endangered plants for medicinal use, forest fires and poaching. ये सारे के सारे यहाँ के खतरे हैं कि एक तो जो एंडेंजर्ड प्लांट्स हैं उनको मेडिसिनल यूज के लिए यहाँ से मतलब ले जाया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। फॉरेस्ट फायर वगैरह यहाँ पर काफी ज्यादा लगती है और पोचिंग यानी कि जो शिकार वगैरह किया जाता है वो एक तरीके से मेजर थ्रेट्स है, ठीक है। जो स्पीशीज के नाम आप लोगों को यहाँ पर दिए गए हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूं, ठीक है। सबसे पहला देख लीजिए, this is your snow leopard, ठीक है, ये स्नो लेपर्ड है। इसके बारे में आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। This is in the vulnerable category, ये आईयूसीएन की वल्नरेबल कैटेगरी में है, ठीक है। इसके बाद जो अगला स्पीशीज है this is your black bear, ठीक है, ये ब्लैक बियर है, दिस इज योर काला भालू, this is Asiatic black bear, ठीक है। एक अमेरिकन ब्लैक बियर भी होता है, उससे आप इसको कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। This is your Asiatic black bear, ठीक है, एशियाटिक ब्लैक बियर ये भी वल्नरेबल कैटेगरी में ही है। इसके बाद जो अगला दिया गया है this is your brown bear, this is again an Himalayan brown bear, ठीक है, ये हिमालयन ब्राउन बियर है। और ये आपकी जो कैटेगरी है this is your least concern, ये एलसी कैटेगरी है, दैट इज लीस्ट कंसर्न, ठीक है। इसके बाद जो हमारी अगली स्पीशीज है this is your musk deer, ये मस्क डियर है, ठीक है। इसके एक थोड़ा सा अलग आप देख सकते हैं और डियर से ये है कि इसके इस तरीके से ऐसे लंबे लंबे दांत होते हैं, ठीक है। This is your musk deer, ठीक है। ये musk deer that is your Himalayan musk deer है, ये भी this is in the endangered category, ठीक है, ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। इसके बाद हम बात कर लेंगे अगला, this is your snow cock, ठीक है, ये स्नो कॉक है, हिमालयन स्नो कॉक इसको बोला जाता है। This is in the category of LC, this is again a least concern category. इसके बाद this is your golden eagle, देखिए किस तरीके से ये गोल्डन है, ठीक है, ये ऐसा ही दिखता है उड़ते वक्त। This is your golden eagle, ठीक है, गोल्डन ईगल जो है this is also in the least concern category. और इसके बाद एक है this is your black eagle, ठीक है, ये ब्लैक ईगल है, इसकी कैटेगरी जो है this is again in the least concern category, ठीक। तो आईयूसीएन की कैटेगरीज के वगैरह में मैंने आपको थोड़ा थोड़ा यहाँ पर जो है बता दिया, जितनी भी स्पीशीज यहाँ पर दी गई है, जो मेजर स्पीशीज दी गई है उनके बारे में, ठीक है। चलिए अगला बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बात कर लेते हैं, that is your Sundarban biosphere reserve. Sundarban biosphere reserve जो है वो वेस्ट बंगाल में है। Swampy delta of the river Ganga in the West Bengal extends over an vast area of 9630 square kilometre और कंसिस्ट करता है mangrove forest, swamps and forested islands. Sundarban is the home of nearly 200 royal Bengal tiger. ये रॉयल बंगाल टाइगर ही जो है हमारा नेशनल एनिमल या राष्ट्रीय पशु भी है, ठीक है। The tangled mass of roots of mangrove trees provide safe homes for a large number of species from fish to shrimp. Shrimp भी एक तरीके का एक एक्वेटिक एनिमल होता है, ठीक है। More than 170 bird species are known to inhabited these mangrove forest. 170 से ज्यादा जो पक्षियों की प्रजातियां हैं, स्पीशीज ऑफ द बर्ड्स है, ठीक है, वो यहाँ पर इनहेबिट करी हुई है, यानी कि वो यहीं पर रहती है, उनका हैबिटेट है ये, ठीक है। Adapting itself to the saline and fresh water environment, the tigers at the park are good swimmers. यहाँ के जो शेर है, जो टाइगर्स हैं, वो तैराक बन चुके हैं, स्विमर बन चुके हैं। And they hunt scarce prey such as the cheetal deer, the barking deer, the wild pig and even macaques. In the Sundarbans, the mangroves forest are characterized by Heritiera fomes, the species valued for its timber. ये एक तरीके से एक मैनग्रोव प्लांट है, उसकी स्पीशीज है, ठीक है। यहां पर जिसकी बात की गई है that is your royal Bengal tiger, ठीक है। रॉयल बंगाल टाइगर आपका एंडेंजर्ड स्पीशीज है, ये ध्यान रखिएगा, एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। And this is only our national animal. तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारा नेशनल एनिमल है that is your Bengal tiger या फिर रॉयल बंगाल टाइगर, ठीक। चलिए आईयूसीएन की कैटेगरी के अकॉर्डिंग ये एंडेंजर्ड है।
ठीक है, चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं last, that is your Gulf of Mannar biosphere reserve. ये कहां पर है? कवर करता है इतना सारा एरिया, 1,05,000 हेक्टेयर का area on the south east coast of India, यानी कि तमिलनाडु कोस्ट पे है। ठीक है, it is one of the world's richest region from the marine biodiversity perspective, यानी कि ध्यान रखेंगे मरीन बायोडाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट में अगर बात की जाएगी तो सबसे ज्यादा one of the world's richest है ये। ठीक है, biosphere reserve comprises 21 islands with estuaries, beaches and forest of the near shore environment, sea grasses, coral reefs, salt marshes and mangroves, ये सब यहां पर पाया जाता है। और यहां पर जो गल्फ की 3600 प्लांट एंड एनिमल स्पीशीज हैं ग्लोबली एंडेंजर्ड, जैसे कि sea cow which is known as dugong dugon, ठीक है, ये यहां पर है। और besides 6 mangrove species endemic to peninsular India are also endangered. ठीक है, लेकिन यहां पर जो इसने ये डुगोंग डुगोन की बात की है, ये मैं आपको पहले दिखाता हूं, ये इस तरीके का कुछ दिखाई देता है। ठीक है, एक तो ये आपको दिख रहा होगा मछली के तरीके से, लेकिन आप ध्यान रखिएगा ये मैमल है। ठीक है, this is a mammal. Mammal क्या होता है? स्तनधारी। ठीक है, आप लोगों को पता है what is a mammal. Mammal is a स्तनधारी जो अपने बच्चे को डायरेक्ट जन्म देता है। ठीक है, और ये वल्नरेबल कैटेगरी में है, एंडेंजर्ड कैटेगरी में ये एज सच नहीं है। ठीक है, I don't know कि ये इंफॉर्मेशन पुरानी यहां पर लिखी गई है, क्योंकि मैंने जो ये वल्नरेबल कैटेगरी में आप लोगों को बता रहा हूं, ये मैंने आईयूसीएन की जो ऑफिशियल रेड लिस्ट है वहां से मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये इसमें वल्नरेबल कैटेगरी ही जो है वो सही मानी जाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये फिश की तरह दिख रहा है पर ये सी काउ है, that is dugong dugon, और ये वल्नरेबल है और ये एक मैमल है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो बाकी जितनी स्पीशीज के बारे में यहाँ पर बात की गई थी, थोड़ा सा मैंने आप लोगों को इमेज वगैरह दिखा दी है ताकि आप फिर से एक बार, जैसे कि वेजिटेशन में आप लोगों ने बताया कि आप लोगों को जो इमेजेस वगैरह दिखाई गई थी प्लांट्स की, उनके जो ट्रीज हैं, उनके जो लीव्स वगैरह की दिखाई गई थी इमेज, उससे आप लोगों को काफी फायदा हुआ, आप लोग चीजों को विजुअलाइज अच्छे से कर पा रहे हैं। तो इसी डायरेक्शन में मेरा ये विचार हुआ कि इस तरीके की कुछ इमेजेस वगैरह है वो इन एनिमल स्पीशीज की भी दिखाई जाए, ताकि आप लोग फिर से एक तरीके से आप लोगों के माइंड में एक इमेज फॉर्म में चीजें रह सकें और आप लोग चीजों को अच्छे से रिलेट कर सकें। तो आप लोगों को ये इनिशिएटिव कैसा लगा थोड़ा सा इसके बारे में बताइएगा। आप लोगों को इसका फायदा कुछ हो रहा है एनिमल स्पीशीज वाले को लेकर या नहीं हो रहा है, ये जरूर बताइएगा। कैसा लगा, पसंद आया नहीं आया जरूर बताइएगा, ताकि अगले लेक्चर में फिर से हम लोग आप लोगों को जिस तरीके से चीजें पसंद होंगी हम हमेशा चीजें उसी तरीके से करते हैं। ठीक है, तो ये चैप्टर यहां पर कंप्लीट होता है। अगले पार्ट में अब हम लोग जो है अपना sixth chapter, that will be the second last chapter, उसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन मिस ना हो। बाकी हमसे ज्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज कर सकते हैं। और अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं, कुछ चीज पूछना चाहते हैं या कुछ बताना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज भी कर सकते हैं, that is OOkul dot C U at the rate Gmail dot com. ठीक है, चलिए बहुत जल्द क्विजेज वगैरह भी अपलोड करने की कोशिश की जाएगी, क्विजेज नोट्स वगैरह आप लोगों के लिए, लेकिन उसके लिए आप लोगों का सहयोग, आप लोगों का साथ की हमें जरूरत है। तो प्लीज आप लोग जितना भी अपने एंड से हो सकता है थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन वगैरह जरूर करें। ठीक है, तो प्लीज़ कंट्रीब्यूट, और इससे जितना भी फायदा होगा वो आप लोगों को ही इसका फायदा सारा का सारा मिलेगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.